लो गाइस वेल्कम बैक टू अनदर वीडियो ओफ रेंडेम मौनू यूटीव चैनल यह वीडियो है चिप्टर 6 इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अपनी वोईस पे या एक ट्रेक पे आप नॉइस गेट कैसे लगा सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं इस वीडियो को लास तक जरूर देखेंगा लेकिन उससे पहले अगर आपने इसके पिछले चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो उससे जरूर देखिए क्योंकि यह मकमल एक सीरीज होने वाली है जिसमें मैं आपको इंट्रेक की स्टार्टिंग से लेकर इंट्रेक की एंडिंग तक बताऊंगा ओवरॉल इंट्रेक का आप कंप्लीट कोर्स इससे आप बोल सकते हैं तो चले शुरू करते हैं जानते हैं कि नॉइस गेट कैसे लगाते हैं आप सन सकते हैं मैं जहां से बोल दाऊं यानि में जिस ट्रेक पे बोल दाऊं इस पर मैंने नॉइस गेट लगा हुए जिससे नॉइस कम रेकॉर्ड होती है तो आप अपनी track पे noise gate कैसे लगा सकते हैं यह इस video में आपको मकमल बताने वाला हूँ तो लगाने से पहले हम यह जानते हैं कि noise gate करता क्या है Actually noise gate कुछ और नहीं एक type का compressor होता है जो अपने threshold के नीचे जो भी sounds आती हैं उन्हें completely silent कर देता है और उनके उपर आने वाले sounds को allow करता है अंदर आने के लिए और उसके बाद उन्हें represent करता है audio form में ठीक है यही काम होता है noise gate का noise gate पूरी तरह noise को remove नहीं करता है यह तब तक noise को रोके रखता है जब तक आपकी sound नहीं आती जब आप बोलते हैं या आप singing करते हैं आप पुलना start करते हैं audio level उस signal को hit करती है और उसके साथ ही आप ये audio के साथ जो noise होती है वो भी उसमें जाती है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पीछे से भी noise पूरी गायब हो जाए भले ही आपकी sound जो है आपकी voice जो है वो आ रहे हो तो ऐसा तभी होगा जब आप noise reduction करेंगे actually noise reduction जो होता है वो यही काम करता है कि एक particular frequency जिस पे noise होती है उसे remove करता है ये actual और real noise reduction की पहचान है audacity में जो होता है वो भी यही काम करता है लेकिन उससे नुकसान यह है कि आपकी audio की quality होती है जो clarity होती है वो damage हो जाती है इससे आपकी audio unprofessional और unnatural sound करने लगती है इससे बचने के लिए singing apps में ज्यादा तर noise gate का use किया जाता है ठीक है तो recording के भी कुछ नियम है वो मैं आपको आने वाली इन्शाले कुछ वीडियोस में बताऊंगा तो चलिए आज देखते हैं noise gate कैसे लगाते हैं तो अभी मैं echo track create करता हूँ और अब मैं यहाँ पर recording करता हूँ तो अभी मैंने जो track लिया है उस पर मैंने एक recording के आप सुन सकते है इसके sound थोड़ी से low है इसलिए मैं अपनी sound थोड़ी सी कम करूंगा और इसकी थोड़ी सी boost करूंगा अब सुने अब तो त्री फोर वान तो त्री फोर यहाँ पर जब मेरी आवाज नहीं आ रही होती है तो आपको noise सुनाई देती है जबकि इस इस track पर जब मैं बूलता हूँ तो जब मेरी voice आनी बंद हो जाती है तो noise भी बंद हो जाता है आप सुन सकते हैं तो यही काम noise gate का होता है यहाँ पर noise gate दखाने के लिए आपने सिर्फ इतना करना है कि यहाँ पर जो mixer type का बटन दिखता है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जहाँ पर मेरी compressor लगा हुआ है वहाँ पर आपने एक effect add करना है compressor लगाना है और यहाँ पर compression में preset जो है noise gate का चूज कर लेना है release time 20 microsecond का लेना है ठीक है sorry 20 microsecond आपने release रखना है और attack आप zero click कोई problem नहीं है लेकिन attack time अगर आप जादा रखते हैं तो noise gate थोड़े सा late करके काम करना शुरूख कर जिससे आपकी audio पर भी इसका effect होगा तो release time का काम यह होता है कि audio के बंद हो जाने के बाद कुछ time तक noise gate जो हता है वो खुला होता है इस वजह से कुछ noise आ सकती है इसलिए यह release का जो time है इससे हम reduce कर देते हैं कम कर देते हैं जिससे कम noise आ पाए ठीक है अब यह आता है three shoulder आप देख सकते हैं तो three shoulder का क्या काम होता है three shoulder का काम बस इतना सा होता है कि जो audio level है वो define करने के लिए हम three shoulder का use करते हैं अब इससे कोई audio नीचे है सपोज़ कि यह three shoulder है इस three shoulder यानि इस audio level के नीचे की कोई audio आती है अगर मेरे recording में तो उसे यह gate remove कर देगा या पुरी तरह silent कर देगा लेकिन इससे उपर sound detect होती है तो उसे यह allow करेगा और यह out gain है यानि जो sound को यह allow करेगा वो कितने जादा loud होगी आप यहां से choose कर पाएंगे ठीक है यह novel actually slider है ठीक है और आपने कुछ भी नहीं करना है यही काम होता है ratio अगर आप छेर चाड़ करते हैं तो यह noise gate का preset almost unusable हो जाएगा बेकार हो जाएगा तो preset इसलिए use के जाता है कि यह noise gate का का काम करने लग जाए ठीक है ऐसे आप noise gate लगा सकते हैं अब आप सुने audio आप सुन सकते हैं यह जो audio है अभी इसमें noise नहीं थी क्योंकि noise gate चालू था इसमें noise थी लेकिन जब तक audio की sound यानि audio में जो voice record की गए वो voice नहीं आ रही थी तब तक noise भी नहीं आ रही थी अभी मैं यहापे noise gate को बंद करूंगा फिर आप सुनेंगे अभी आपको वो sound भी आ रही है जो voice के आने से पहले थी वो आ रही है और voice के आने के बाद भी आ रही है अब noise gate चालू करके अगयान सुनते अगर आप headphones नहीं लगाए हुए है इयरफोन्स नहीं लगाया है तो जरूर देखे और जरूर लगाईए जिससे आपको जो minor differences होते हैं audio में वो जादा अच्छे से समझ में आए प्लीज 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 इस बात पर घौर करें जरूरी तो पर घौर करें जिससे आप जाद अच्छे से समझ में audio के differences को तो आई होब आपको समझ में आगया होगा कि noise gate कैसे लगा से हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजेगा और अगर आप पहली वीडियो देख रहे हैं मेरी तो मेरी चैनल को एक बार जरूर वेजिट कीजेगा और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब सुब्सक्राइब कर लिजे बल आइक अन दबार जिए जिससे जब मैं वीडियो अप्लोड करूं तो आप तो आप से नोटिफिकेशन पहुंचाएं थाइक यू री माच्छ वाव गूद देख